अब तो थक हार के हाथ जोड़ लिए हैं, सब कुछ कर लिया। सब कुछ की परिभाषा यहाँ क्या आती है? पार्टीज में जाना छोड़ दिया, खुद को आईने में देखना छोड़ दिया, घर वालों पे गुस्सा निकाल दिया, अपने पति को बोल दिया आपको तो मेरी जरा फिक्र नहीं है, आप मुझे कहीं भी दवाई दिलवाने नहीं लेके जाते हो। हालांकि पति ने सब जगह इलाज करवा लिया, फिर भी हम ये ताने देते हैं। बच्चों के ताने सुन लिए, किसी भी शादी फंक्शन में गए, गांव में कहीं गए, या कोई ऐसा है जो सिटी में रह रहा है, उनके जो इन लॉज हैं या वो गांव में रह रहे हैं, वहां बोलते हैं कि क्या हो गया तेरे चेहरे पे, दस लोग पूछते हैं, मतलब सबको जवाब दे दे के हम लोग थक गए। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। हुआ है आपके साथ भी ऐसा, मतलब सब चीजें करने के बाद भी आप लोग थक गए? मेरी भी बहुत सारी वीडियो सुन ली, मतलब इतनी सुन ली कि अब हमें समझ नहीं आता कौन सी Remedy करे कौन सी ना करे। कॉन्फिडेंस तो भाई पूरा खत्म हो गया है। ट्रीटमेंट भी शुरू कर दिया, ट्रीटमेंट शुरू करने के बाद भी क्या लगता है कि यार एक महीने में तो यार मुझे कुछ फर्क नहीं दिख रहा। रोज आईने में खड़ा होके हम देखते हैं कि मैम से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, ये स्पॉट जो है यहाँ से कम नहीं हुआ। रोज आईने में खड़ा होकर देख के खुद को बोलते हैं एक महीना हो गया, दो महीने हो गए, अच्छा मैम ने बोला था पेशेंस रखना है, पेशेंस रखना है, पेशेंस रखना है, और तीन महीने बाद एक चेहरा जो है खिलखिलाता है कि मैम की बात सच हुई कि उतना असर दिखना शुरू हो गया। तो आज मैं आपको मेरे कुछ ऐसे ही पेशेंट की जर्नी बताने वाली हूँ। कई बार यार कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं, मैं ये नहीं कह रही वो पूरी तरह से रिकवर हो गए, लेकिन मैं आपको उनका पहले की कंडीशन बताऊंगी और आपकी कंडीशन बताऊंगी। आप लोग खुद देख के हैरान रह जाएंगे कि अगर ये लोग इस कंडीशन से यहाँ तक पहुंच सकते हैं तो हम क्यों नहीं। सबसे पहले मैं बात करूंगी मेरी एक पेशेंट की, मैं नाम नहीं लूंगी, और उनकी बिल्कुल इनिशियल पिक्चर की, बस आप ये मान लीजिए कि जो उनका चेहरा था, शायद जो मेरी टी शर्ट का कलर है ब्लैक, ऐसे चेहरा था। और ये नहीं कि उनको सिर्फ melasma से ये चीज़ हो गई, उनको दिक्कत क्या थी कि जब उन्होंने उनको melasma था तो जैसे किसी ने बता दिया ये ट्यूब लगाओ, किसी ने बता दिया ट्यूब, मैं देसी भाषा में बोलती हूँ जो सब बोलते हैं, लगाते गए, चेहरा लाल होता गया। और किसी दिन किसी ने बोला कि विटामिन ई लगा लो, उन्होंने पूरे फेस पे लगा लिया कॉफ़ी में मिला के। उसके बाद उनका पूरा चेहरा जल गया। जब वो मेरे पास आए थे आज से सात महीने पहले, तो उनका जो कॉन्फिडेंस था ना वो इतना ज़्यादा डाउन था, इतना ज़्यादा। उन्होंने कहा था मैम मैं ठीक नहीं हो पाऊंगी, और मैंने सिर्फ बोला था एक से डेढ़ साल भरोसा रखना, ठीक करके दूंगी। अब आप ये शर्ट का कलर देख रहे हो और आपको उनके फेस पे ना स्माइल देख के समझ आ जाएगा कि कैसी। और आज मैं आपको जर्नी बताऊंगी उन पेशेंट की, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए कि हम ठीक हो सकते हैं। Remedy तो मैं डेली बताती हूँ, और फिर मैं बताऊंगी कि ये पेशेंट अपनी रूटीन में कौन सी Remedy फॉलो कर रहे हैं, ताकि आप लोगों को भी लगे कि जहां इंप्रूवमेंट नहीं हो सकते आप उन Remedy को फॉलो कर सको। ये अगर मैं इसको सिंपल स्क्रॉल करके दिखाऊं इस तरह से आपको करके, तो देखिए किस्मत भी होती है। सबसे पहले इन्हीं की पिक्चर आई। ये मेरी वो पेशेंट हैं ठीक है, इनकी मैं आपको पिक्चर दिखाती हूँ, ये इनका चेहरा है। तो ये इनकी 19 मार्च की पिक्चर है, ठीक है, बारह बज के तीन मिनट पे ये क्लिक की गई है। और मैं इनकी अब आपको लेटेस्ट पिक्चर दिखाऊंगी, ठीक है, आप लोग उससे कंपैरिजन कर पाएंगे। तो ये अभी है, ठीक है, मतलब इस कलर से जो वो पिक्चर है, और धीरे धीरे करके इनके सारे फेस पे वाइट स्पॉट आने स्टार्ट हो गए, सारा यहाँ यहाँ से क्लीन होना स्टार्ट हो गया, ये आईब्रो का एरिया क्लीन हो गया, और आप पूरी skin में देखेंगे ये छोटे छोटे वाइट स्पॉट्स आना शुरू हो गए। और ये इतने ज़्यादा खुश हैं मेरी क्लाइंट, मैं जब भी इनकी पिक्चर क्लिक करती हूँ तो इतनी पॉजिटिव उससे ये मेरे को हमेशा बोलते हैं कि नहीं मैम यार बहुत फ़र्क आया है, इतनी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है। तो ऐसे ही मतलब हर पेशेंट की जर्नी है, जैसे हमारे ये पेशेंट आते हैं, इनको भी बहुत लेट इंप्रूवमेंट आई है, बट इंप्रूवमेंट आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये मैम आते हैं, तो इस तरह से बहुत सारे पेशेंट हैं। मैं ये नहीं कह रही कि ये लोग एकदम से हंड्रेड परसेंट रिकवर कर गए, क्योंकि इसमें मेरे पास अभी लास्ट थ्री मंथ्स का डेटा है, बट इन सबको इम्प्रूवमेंट है। अब जो ऐसे केसेस आते हैं जिनमें मतलब बिल्कुल कंडीशन ख़त्म हो जाती है, ठीक है, अब लगता है कि यार अब क्या करें, क्योंकि हम कॉन्फिडेंस तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डाउन कर देते हैं। तो उस केस में क्या करते हैं, जैसे मैंने इनको क्या Remedy बताई थी, मैंने इनको बोला था कि डेली आपको खीरे का जूस पीना है निकाल के। तो पिछले सात महीने से ये रेगुलर खीरे का जूस पीती हैं, रेगुलर। अब आप लोग भी इसे अपनी रूटीन का हिस्सा बना सकते हो। खीरे का जूस निकाला, एक गिलास एक गिलास बनाया और पी लिया। सेकंड Remedy कौन सी ये फॉलो कर रही हैं, इनको मैंने सात महीने पहले, सबसे पहले मैंने इनको दो महीने जो करवाई थी वो मैंने कहा था क्योंकि हमें skin को रिपेयर करना था जो जल गई थी, तो सिंपल बादाम को पीस के एक पाउडर बना के रख लिया था डिब्बी में, उसमें दूध मिला के चेहरे पे मैं इनसे लगवाती थी डेली तीस मिनट के लिए दो महीने तक। थर्ड मंथ से मैंने इनकी जो Remedy है वो शिफ्ट करी रोज़ पेटल के पाउडर पे, जो गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर होता है उसको गुलाब जल डाल के उसमें उसका पेस्ट लगाना होता था पंद्रह से बीस मिनट। और उसके बाद मैंने इनको स्विच किया लास्ट टू मंथ से। सुबह इनको क्या करना है कि कर्ड में अजवाइन पाउडर मिक्स करना है, आधा चम्मच उसका पेस्ट लगाना है, पंद्रह मिनट बाद वॉश करना है। और शाम को कर्ड में Mulethi Powder लगाना, मतलब मिक्स करना है और पंद्रह मिनट लगाना है उसको, ठीक है। ये जब से फॉलो कर रहे हैं मतलब इतनी इंप्रूवमेंट है, इनमें कॉन्फिडेंस आया। तो आप सोचिए कि छः महीने तो मुझे लग रहा था यार बहुत टाइम लेगा, अभी इतनी जल्दी रिकवर नहीं होगा, लेकिन skin ने धीरे धीरे करके इम्प्रूवमेंट दिखाना शुरू किया। तो यही चीज़ मैं आपको समझाती हूँ, नेगेटिव कमेंट में मत जाइए। आज एक पेशेंट आए, उन्होंने मुझे कहा मैम मैंने आपकी video पे ना पॉजिटिव कमेंट भी बहुत देखे, नेगेटिव भी देखे। तो मैंने उनको वही कहा, आप पॉजिटिव का सोचो, नेगेटिव में क्या होता है कि जो लोग पेशेंस नहीं रखते हैं, मैं ये नहीं कह रही कि सब वैसे हैं, पर कुछ तो देखिए हमारे पेशेंट नहीं होते, हम हर डेटा जब उनको बोलते हैं कुछ आप डिटेल दो कुछ दो, वो देते ही नहीं है। और कुछ जो हैं वो अगर पेशेंट है तो वो पेशेंस नहीं है कि उसको दो महीने में हुआ मुझे क्यों नहीं हुआ। तो यार जब आपकी बॉडी की बनावट ही वैसी है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते।
आप पेशेंस रख के चलो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब मैं इन पेशेंट का दिखाती हूँ, इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। सारी झाइयाँ ब्रेक होने लगी, नीचे की skin मैच होना स्टार्ट हो गई। मतलब इवन जो ये पेशेंट भी देख रहे हैं, आप लोग कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं आज आपके पिक्चर्स भी दिखा रही हूँ कि कितनी इंप्रूवमेंट है। मतलब पूरे पूरे पैच थे जिसमें इतनी ज़्यादा ब्रेकेज जो है वो स्टार्ट हो गई है, ठीक है। ऐसे ही जो ये आप पेशेंट देख रहे हैं ना यार, ये सब वो पेशेंट है जो कहीं ना कहीं से हार के आए थे और यहाँ इतनी रिकवर है। ये मैम है, इनके मैं एक video भी शूट करूंगी अभी कुछ दिन में आने वाली है। जब ये मैम आए थे ना, तो जो आपको ये skin के इनके पैचेस दिख रहे हैं, ये पूरे पूरे पैचेस भरे हुए थे, मतलब ये बिल्कुल हार चुके थे। और ये साउथ एक्स दिल्ली से आते हैं मेरे पास, और मैम ने मुझे कहा था कि मैं कभी ठीक भी हो पाऊंगी या नहीं, मेरा अपना चेहरा आ भी पाएगा या नहीं। मैंने इनको कहा था मुझे हंड्रेड परसेंट नहीं पता, और मुझे सच में नहीं पता था, क्योंकि शायद इससे क्रिटिकल चीज़ मैंने भी नहीं देखी थी, ठीक है। जिस चीज़ से ये बर्न हुआ था, मैंने इनको कहा था बस आप मेरे पे भरोसा रखना और मैं उस पर खरा उतरूंगी। आठ महीने हो गए और आज इनका ये पूरा चेहरा यहाँ से क्लीन हो गया, जो कि मेरे लिए भी एक अचीवमेंट है। नोज़ इनका ऑलमोस्ट क्लियर है, और ये वहाँ से इन्होंने नवारा ट्रीटमेंट नहीं छोड़ा। मतलब मुझे लगता है ये मेरी ऐसी पेशेंट होगी जो कम से कम थर्टी सिटिंग तो नवारा ट्रीटमेंट की ले चुके हैं। हर वीक ये कंसिस्टेंसी से आते हैं। आइडियली हमारा ट्वाइस इन अ वीक होता है। हमने पहले इनकी टेन सिटिंग करी, फिर टेन हमने एक्सटेंड करी, उसके बाद इन्होंने कहा कि मैं ड्रॉप नहीं करूंगी। हम फोर्स नहीं करते, हर कोई अपने बजट के अकॉर्डिंग चलता है। मैंने कभी इनको फोर्स नहीं किया, बट ये इतने खुश हैं, आपको इनके फेस पे ना स्माइल से पता चल रहा होगा। मतलब ये जो पूरा फेस है ये इतना बड़ा पैच था और आज इनका सिर्फ ये पैच रह गया और ये skin क्लीन हो गई है, ठीक है। ये चीज़ अब देखो, ये नीचे की नॉर्मल skin आना स्टार्ट हो गई, तो अब आप समझ गए होंगे कि हमारी मेडिसिन काम कैसे करती है। और ये मैम है, मैम अगर आप प्लीज़ video देख रहे होंगे तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता देना, ठीक है। मैम का सिर्फ मेरे यहाँ पे तीन महीने चार महीने ट्रीटमेंट चला था, इनका पूरा फेस क्लीन हो गया। इनके बच्चे thanks बोलने आए थे, इनके हस्बैंड thanks बोलने आए थे। और ये मैम की पूरी झाइयाँ मैंने सारे तरफ से क्लिक की थी इनकी पिक्चर, ठीक है। और ये इनका जो है, ये इनकी पिक्चर्स थी जिसमें इनका पूरा फेस जो है पूरी तरह से क्लीन हो गया, एक भी स्पॉट नहीं रहा। और इनका पूरा फेस बिल्कुल ब्लैक अनइवन टोन। आपको देखो यहाँ पे ना बिल्कुल ये एक हल्का सा ऐसे ऐसे लाइन दिख रही होगी, अगर उसमें दिख पा रही है तो आप सोच लीजिए यहाँ पे पूरे पैचेस थे। तो मतलब ये चीज़ें ना मुझे भी बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस मिलती है। आज मुझे इसे दिखाने का ना मोटिव है उसका ये है कि यार देखिए, जब भी आप ज़िंदगी में कामयाब होने लगते हो ना, आपको नेगेटिव लोग हमेशा मिलेंगे, आपको उनसे दूर रहना है। तो जब आपको मुझ पे फेथ है और मेरे ट्रीटमेंट पे फेथ है ना, आप कमेंट्स पे मत जाइए। जो मैंने Remedy बताई है, जैसे इनका क्या था, जैसे ये मैम है, इनको मैंने क्या कहा था कि आपको डेली नहाते टाइम, क्योंकि इनकी skin बहुत ड्राई थी, नहाते टाइम अपनी नाभि में लगभग दो से तीन मिनट ना बादाम रोगन से मालिश करनी है डेली।
वन मंथ सेम बादाम का पैक इनसे लगवाया। सेकेंड मंथ में जरूर इनके जो पैच थे उस पर मैंने जायफल का पैक लगवाया था कि आपको जायफल को घिस के पाउडर बनाना है, उसमें कच्चा दूध मिलाना है और उसका पैक लगाना है। फिर धीरे धीरे करके हम remedy according to situation change करते गए, ठीक है। बट Remedy ने सपोर्ट करके उसको और ज़्यादा मतलब इम्प्रूवमेंट करने में हेल्प किया, बट जो उसे क्योर किया वो इंटरनल मेडिसिन ने किया। तो कहने का मतलब ये है कि Ayurveda itself is a miracle. आप उसमें ऐसे ऐसे चमत्कार देख सकते हो जो कहीं नहीं हुए। और मैं इतना आप लोगों से वादा करती हूँ कि मेरे यहाँ पे जब भी आप झाइयों का ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे ना, वक्त लग सकता है, बट मैं डेफिनेटली आपको ठीक करके दूंगी। ये मेरा वादा है आप लोगों से, क्योंकि मैंने झाइयों पे जब काम करना शुरू किया था, jhaiya, PCOD, डिप्रेशन, मतलब मेरे यहाँ पे जब पेशेंट आता है विद अ स्माइलिंग फेस और वो उसी स्माइल से यहाँ से ठीक होके जाता है। मेरी हमेशा ये कोशिश रही है।
जैसे मैंने नवारा ट्रीटमेंट का बताया कि इस पेशेंट ने इतनी सारी सिटिंग ली, ऐसे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको हम लोग लीच थेरेपी भी रिकमेंड करते हैं। मतलब क्या है, वहाँ पे मेलानिन के क्लस्टर ही तो बन रहे हैं ना। जब लीच अंदर से गंदा खून सोख लेती है ना, पूरा इम्प्योर ब्लड को सक करती है, तो और जल्दी वहाँ पे हीलिंग होती है। तो जिनको बहुत फास्ट रिजल्ट नहीं आ रहा, आप लोग लीच थेरेपी भी साथ में स्टार्ट कराइए और बहुत जल्दी हम मैक्सिमम पेशेंट को ये चीज़ रिकमेंड करेंगे, सो that जो हीलिंग के लिए मैं एक साल बोली हूँ ना, हम उसका टाइम पीरियड भी कम करना स्टार्ट करते हैं।
और जो लोग बात करते हैं कमेंट्स की, देखो हर चीज़ के दो पहलू हैं, ठीक है। अब कमेंट्स कर रहे हैं कि इनसे कुछ नहीं होता, यार एक इन्फ्लुएंसर बता रहा है, मैं ये नहीं कह रही कि वो गलत बता रहे हैं, वो भी सही बता रहे हैं, पर एक डॉक्टर के बताने में बहुत फ़र्क है। और सेकेंडली जो मैं ट्रीटमेंट दे रही हूँ, मैं आप, मेरे सामने आप बैठे हो या मैं मेरे से ऑनलाइन कंसल्ट कर रही हूँ, मुझे पता है आपकी मैं पिक्चर्स देख रही हूँ, तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको Remedy भी गाइड कर सकती हूँ, मैं उसके अकॉर्डिंग आपको ट्रीटमेंट भी गाइड कर सकती हूँ, प्रॉब्लम क्रिटिकल है। और तीसरी चीज़, जो कई पेशेंट हैं एक दो जो करते हैं कि हमें फ़र्क नहीं आ रहा, आपको सब्र रखना पड़ेगा। अगर आप हर दस दिन में मुझे बोलेंगे और दिन में पचास बार आईना देखेंगे फ़र्क नहीं आ रहा, फ़र्क नहीं आ रहा, तो वहाँ कुछ नहीं हो सकता। मैंने भी तो एक वक्त मांगा ना कि दस साल की प्रॉब्लम है, मुझे एक साल चाहिए, और मैं हर किसी को बोलती हूँ छः महीने से एक साल, और इतना वक्त लगेगा ही, कोई जादू नहीं हो सकता। उसमें रिजल्ट देना मेरी जिम्मेवारी है। यार एक बहुत सिंपल सी आप लोग चीज़ बताइए कि मैं ये नहीं कह रही कि सिर्फ इन पेशेंट का, ये जो पिछले तीन महीने में ये जो लोग हैं जो मैं दिखा रही हूँ, शायद ये इतने, ठीक है यार, ये भी तो एक फेथ पे आ रहे हैं ना। ये मैं सिर्फ स्क्रॉल करती जा रही हूँ, एक ट्रस्ट है, आपको ट्रस्ट अपने आप बनाना पड़ेगा। जब आप ट्रस्ट बनाएंगे डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। और यार आज के टाइम में ऑनलाइन इतने ज़्यादा फ्रॉड हो गए ना, हमें लगता है कि वो कॉन्फिडेंस नहीं है। मैं आराम से बताती हूँ, हमारा एड्रेस आता है, हमारा हॉस्पिटल है, आप विजिट करिए। मुझे पता है बहुत दूर दूर से लोग कंसल्ट करते हैं, कैलकटा, उड़ीसा, मुंबई, ठीक है, आंध्र प्रदेश, मतलब केरला जहाँ आयुर्वेदा हब है वहाँ से भी लोग कंसल्ट करते हैं। मतलब मेरी एक पेशेंट है मालती, अगर मैम आप देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट में बताना।
उन्होंने इतने साल ट्रीटमेंट लिया, वो ठीक नहीं हुआ और मेरे यहाँ से अब तीसरे चौथे महीने में उनको इतनी रिकवरी है। एक और मैम है गोवा से, वो मेरी हर Remedy देखते हैं और हर रोज़ वो मॉर्निंग में मुझे स्क्रीनशॉट भेजेंगे कि मैम मैंने ये Remedy देखी थी। मैम अगर आप भी देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट में बताना। वो लोग इतना खुश है, वो इतनी सारी ब्लेसिंग्स मुझे भेजते हैं कि जो कभी ठीक नहीं हो वो यहाँ ठीक हो रहा है। तो एक फेथ की बात है, ठीक है, बस वो फेथ बनाना और कोशिश करो, सिर्फ एक बार ट्रैवलिंग की बात है, एक बार एटलीस्ट आप यहाँ आओ, आपको जो पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, जो एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर मिलेगा, आपको खुद से जो जितने भी डाउट थे वो वहीं के वहीं ख़त्म हो जाएंगे। तो I hope कि आज जिन भी लोगों को एक नेगेटिव एनर्जी है, उनके अंदर नेगेटिविटी है, वो यहीं ख़त्म होगी हो। बेफिक्र होके हमारे यहाँ ये melasma pigmentation का ट्रीटमेंट स्टार्ट करिए और अपने आप रिजल्ट देखिए। आप लोगों ने मुझे यानी कि Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है। Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।